एक ही चूड़े से डिफरेंट डिफरेंट स्टाइल कैसे कर सकते हैं तो मैं आज आपको एक नहीं, दो नहीं, तीन नहीं, चार नहीं, पूरे पाँच स्टाइल चूड़े के एक ही चूड़े से मैं आपको करके दिखाऊँगी। तो वीडियो शुरू करते हैं। बहुत ही सुंदर लगते हैं ये जो हम चूड़े की स्टाइल करने वाले हैं और आप इसको कभी भी वेयर कर सकते हैं। तो आप देख सकते हैं मैंने कुछ इस तरीके से पूरे पाँच स्टाइल आपको करके दिखाए हैं। तो वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखें, बने रहें वीडियो पर। तो friends, welcome back to my YouTube channel. Friends, आज मैं आपके लिए पूरे डिफरेंट डिफरेंट तरीके लेके आई हूँ चूड़े को किस तरीके से हम पहन सकते हैं। फ्रेंड, चूड़ा एक बार ले लेते हैं और फिर वो रखा रहता है, तो मैंने सोचा क्यों ना इसी के ऊपर वीडियो बनाई जाए। तो फ्रेंड्स, हमारे यहाँ पर ना ऐसे नंगे हाथ नहीं रखते हैं, एक एक बैंगल्स या दो दो बैंगल्स ज़रूर पहन के रखते हैं हाथ में। तो अब यहाँ पर ना मैंने एक पन्नी लगाई है हाथ पर। आप चाहें तो मॉइस्चराइज क्रीम भी लगा सकते हैं, पर मॉइस्चराइज क्रीम एक बार जैसे हम बैंगल्स पहनते हैं तो वो निकल जाती है। तो इस तरीके से ना काफ़ी इजी हो जाता है बैंगल्स कैरी करना। तो यहाँ पर जिस तरीके से मैंने आपको अभी पिक में दिखाया सिंपल तरीका मेरा चूड़ा पहनने का, सेम मैं उसी तरीके से पहन रही हूँ। तो एक जो है हमारा यही स्टाइल है, नंबर वन पे मैंने आपको यही दिखाया है कि सिंपल हम इस तरीके से चूड़े को कैरी करते हैं। तो फ्रेंड, चूड़ा तो मेरा काफ़ी सुंदर है, आप ही देख ही पा रहे होंगे, बहुत ही ब्यूटीफुल सा है। तो इस तरीके से तो चूड़ा सभी कैरी करते हैं, सभी पहनते हैं। तो मैंने आपको फर्स्ट यही करके दिखाया है, ज़्यादा काम धाम वाला बिल्कुल भी नहीं सिखाऊंगी, बहुत ही इजी स्टेप में मैं आपको आज सिखाने वाली हूँ कि आप किस तरीके से अपने चूड़े को डिफरेंट तरीके से कैरी कर सकते हैं और बहुत ही ब्यूटीफुल लगेंगे, बहुत ही सुंदर लगेगा आप जब ये इस तरीके से कैरी करेंगे। तो फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं सेकंड मैंने ये कांच के बैंगल्स लिए हैं। फ्रेंड्स, ये पूरे जरकन वाले बैंगल्स हैं और ये ना कांच में है। तो आपको मैं दिखा रही हूँ, ये बिल्कुल कांच में है और ये सिल्वर कलर के बैंगल्स हैं। तो इस तरीके से मैंने बैंगल लिए हैं और साइड की ये चूड़े की बैंगल निकाल ली है। ये फ्रेंड्स सीप की है और जो मैंने ये बैंगल्स अलग से लगाई है ये कांच की है। तो आपको अगर कोई बोलता है ना कि आप सीप पहन रहे हो, कांच नहीं पहन रहे हो, तो आप उसको बोल सकते हो कि नहीं, मैंने इसमें कांच भी लगाया है, तो कोई दिक्कत नहीं होगी। तो फिर से हम यहाँ पर रेड वाली चूड़ी लगा रहे हैं जो चूड़े के साथ में आती है, और बीच में एक ये वाइट वाला बैंगल लगाएंगे। तो आप देख सकते हैं फ्रेंड्स, मैंने छः छः चूड़ी बीच में लगाई है और एक एक बैंगल्स लगाया है और साइड में वो जो मैंने बैच बना करके रखा था ना, उसको हम यहाँ पर लगा लेंगे। तो आप देख सकते हैं कुछ मैंने ये बीच में इस तरीके से लगाए हैं और साइड में मैंने ये जो बैच बना करके रखा था उसको लगाए। चलो पहन के दिखाते हैं। तो फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं मैंने कुछ इस तरीके से बैंगल्स को पहना है। फ्रेंड्स, ये वाला भी बहुत ही सुंदर लग रहा है और बहुत लाइट लग रहा है पहनने में, बहुत ज़्यादा हैवी हैवी नहीं लग रहा है। तो आप इसको कभी भी कहीं घूमने जा रहे हैं तब भी आप इसको पहन सकते हैं। और चूड़े की तो मैं फ्रेंड्स क्या ही बताऊँ, चूड़ा आप चाहे शादी को पाँच साल हो गए हो चाहे दस साल हो गए हो, अगर आपने हाथ में चूड़ा पहना है तो आपको सब लोग यही समझेंगे कि ये न्यू न्यू मैरिड है। तो फ्रेंड्स आप देख सकते हैं मैंने कुछ इस तरीके से ये वाला चूड़ा बनाया है। बहुत ही सुंदर लग रहा है, बहुत ही एलिगेंट लग रहा है, आप देख सकते हैं। लग नहीं रहा है कि ये हमने खुद से बना करके मतलब पहना है, ऐसा लग रहा है कि ये इसी तरीके से आया था। तो फ्रेंड्स अब चलते हैं तीसरे नंबर पे। तो फ्रेंड्स यहाँ पर भी मैंने ये कांच की बैंगल्स ली हैं और ये ना इसके ऊपर पल्स का काम होया हुआ है, पल का। तो आप देख सकते हैं उसके बाद मैंने ये कांच की बैंगल्स ली हैं जो हम सिंपल चूड़ी में लगाते हैं ना वो वाली। तो इस तरीके से ना मैंने यहाँ पर लगाई है साइड में बैंगल्स, बीच में एक कांच वाली, फिर से बैंगल्स मोटे वाला, फिर से एक कांच वाली, इस तरीके से मैंने बनाया है। सिंपल ही हाथ में रेड वाली चूड़े के साथ की चूड़ी हमने मैच करी है इसमें और आप देख सकते हैं मैंने कुछ इस तरीके से ये वाला भी बनाया है। ये वाला तो मुझे बहुत ही ज़्यादा पसंद आया है, बहुत ही ज़्यादा सुंदर लग रहा था ये वाला मुझे। तो साथ में ना फ्रेंड्स मैंने इसके साथ में ही आगे दो ग्रीन कलर की चूड़ी लगाई है। आपने जिस भी कलर का सूट पहना है, साड़ी पहनी है, कुछ भी पहना है तो आप उसी कलर के मैचिंग की आ, आगे दो चूड़ी लगा ले तो उससे बहुत ही ज़्यादा सुंदर लगता है, ब्यूटीफुल लगता है। अब मैंने चौथे नंबर पर यहाँ पर फिर से मैंने ये बैंगल्स लिए हैं। फ्रेंड्स ये वाले जो बैंगल्स हैं ना, इनमें बहुत ही सुंदर पल का काम हुआ है और साइड में मैंने चूड़े के ही बैंगल लगाए हैं कुछ इस तरीके से आप देख सकते हैं। बहुत ही सिंपल है, मैं आपको वीडियो में दिखा रही हूँ, आप देख करके बहुत ही अच्छे से कर पाएंगे। अब मैंने इसको यहाँ पर पहन लिया है, चलो पहन करके दिखाते हैं। फ्रेंड्स आप देख सकते हैं ये वाला चूड़ा कुछ मेरा इस तरीके का लग रहा है, बहुत ही प्यारा लग रहा है। मैं आपको मतलब कितना ही बोलूं। और फ्रेंड्स यहाँ पर ना मेरे पास गोल्ड के बैंगल्स थे तो यहाँ पर मैंने आगे वो वाले कैरी कर ली है। आप देख सकते हैं बहुत सुंदर लग रहा है, कितना ही मैं बोलूं आपको दिख ही रहा होगा, बहुत ब्यूटीफुल लग रहा है। आप इस तरीके से भी इसको कैरी कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स चार स्टाइल मैंने आपको दिखा दिए, अब ये बचा है पांचवा। तो फ्रेंड्स इसको हम इस तरीके से पहन रहे हैं जैसे हमने चूड़ा कैरी किया है, चूड़ा आता है जैसे हमारा, उसी तरीके से हमने इसको पहना है, बस बीच का हमने निकाल दिया है जो मैंने आपको फर्स्ट में दिखाया था। तो आप देख सकते हैं ये वाला भी हमारा बहुत ही सुंदर लग रहा है और साइड में मैंने आगे मैंने फिर से दो बैंगल्स लगाई हैं कांच की। तो फ्रेंड्स बहुत ही प्यारा लग रहा है। फ्रेंड्स आपको कैसे लगी है ये वीडियो आप लोग मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएँ। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में और आपको फ्रेंड्स कैसी वीडियो चाहिए आप लोग मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएँ कि हाँ हम मैं उसी लुक पे आपके लिए वीडियो लेके आऊँगी। Thanks for watching, bye bye, मिलते।